आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी Poha Chivda. ये ऐसी नमकीन है जो सभी को पसंद आती है। बस मैंने इसे फ्राई, डीप फ्राई नहीं किया है, इसलिए ये हेल्दी भी है। बहुत सारे नट्स, ड्राई फ्रूट्स भी हैं इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं इस नमकीन की recipe. और इस नमकीन को आप दो तीन महीने तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर भी कर सकते हैं। तो लॉन्ग लास्टिंग ये नमकीन है। मैंने सबसे पहले मूंगफली को तला है, तला नहीं है, मैंने शैलो फ्राई किया है। दो चमचा मैंने तेल डाला है और पूरी नमकीन मैं इसी में बनाने वाली हूँ आगे प्रोसेस करके। तो नम आ, मैंने मूंगफलियों को अच्छे से रेड होने तक भून लिया है। उसके बाद मैंने पंद्रह से बीस कड़ी पत्ते लिए हैं, दो हरी मिर्ची ली हैं बहुत ही पतली काट कर। छोटे बच्चे हैं आपके जिनके लिए आप नमकीन बना रही हैं तो आप ये हरी मिर्चें बिल्कुल स्किप कीजिए। और ये देखिए, कुछ लोग इस चिवड़ा पोहा को डीप फ्राई करके भी बनाते हैं, तो मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। अब बचे हुए उसी तेल में मैंने तीन कप ये डाला है पोहा। इसमें मैंने मीडियम थिकनेस वाला पोहा लिया है, तो इससे नमकीन अच्छी बनती है। और इसे इसी तेल में धीरे-धीरे रोस्ट किया है। ये देखिए पोहा पूरा ट्रांसपेरेंट हो जाता है, इसमें लाइट पिंक सा कलर आ जाता है, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। फिर मैंने एक चम्मच देसी घी में कुछ काजू और बादाम फ्राई किए हैं। अब ये हमारे पीनट्स, काजू, बादाम, करी पत्ता, हरी मिर्ची हमने इसी तरह रोस्ट कर लिए हैं, थोड़े से तेल में शैलो फ्राई कर लिए हैं। और ये हमारा पोहा भी तैयार है। अब इन सारी चीज़ों को हम एक साथ मिला देंगे। आप चाहें तो चने की दाल भी इसी तरह फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ ली है चने की दाल की रेडीमेड नमकीन। इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। आप चाहें तो पूरा नमकीन मिक्सचर भी डाल सकते हैं। मैंने चने की दाल डाली है इसमें। फिर मैं डाल रही हूँ भुजिया, सेव भी आप डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट देती है। उसके बाद हम इसमें मिलाएंगे मसाले। सबसे पहले मैं डालूँगी इसमें चाट मसाला। तो कुछ लोग इसे स्लाइट स्वीटनेस भी रखते हैं, खट्टा मीठा, तो दो चम्मच आप पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। मैं वो नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को वो मीठी वाली नमकीन पसंद नहीं आती। उसके बाद मैंने डाला है इसमें काला नमक, वाइट नमक, लाल मिर्ची स्वाद के हिसाब से डालिए और इसमें मैंने हल्दी नहीं डाली है। और ये देखिए तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी चिवड़ा पोहा नमकीन। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए, ठंडा कीजिए और फिर किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे भर दीजिए। ये दो से तीन महीने तक चलती है। थोड़े-थोड़े बैच में बनाइए, बच्चों को दीजिए। बाहर की नमकीन से बेटर है कि इस तरह से आप नमकीन बनाकर खिलाइए। ये टी टाइम स्नैक्स तो है ही, अपने आप में भी एक पूरा मील है। आप चाहे तो इसकी चाट भी बना सकते हैं। इसमें नींबू डालिए और स्लाइस करके खीरा, टमाटर और प्याज डालिए, इमली की चटनी डालिए, हरी चटनी डालिए और तैयार है आपकी Poha Chivda namkeen। तो आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.